हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to technical Astra. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं DSRO के बारे में पूरी जानकारी। साथ ही दोस्तों DSRO का गठन क्यों किया गया है, यानी कि Defence Space Research Agency क्यों बनाई जा रही है और कौन कौन से देश मिलिट्री स्पेस कमांड का इस्तेमाल कर रहे हैं और इससे क्या क्या फायदे हैं देश को और क्या क्या इससे चिंताएं हो सकती है, इस सब के बारे में आज आपको इसमें पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि 27 मार्च 2019 का वो दिन जिसमें भारत ने मिशन शक्ति का इस्तेमाल किया था, यानी कि मिशन शक्ति का एक सफल प्रयोग किया था, जिसके माध्यम से स्वदेशी एंटी सैटेलाइट मिसाइल से लगभग 300 किलोमीटर दूर अंतरिक्ष की निचली कक्षा में तैनात अपने एक लाइव उपग्रह यानी कि माइक्रोसेट आर को मार गिराया था। लेकिन इसके बाद भारत को इसके काफी फायदे मिले। एक तो भारत दुनिया का दोस्तों चौथा देश बन गया जिसके पास स्पेस में सैटेलाइट मार गिराने की शक्ति आ गई है और साथ ही स्पेस वार का मुकाबला करने की एक क्षमता भी आ गई है। दोस्तों अभी तक किसी देश ने ऐसा नहीं सोचा था कि भारत जैसा देश इतनी जल्दी स्पेस वॉर को लेकर अपनी तैयारियों में इतनी तेजी दिखाएगा, क्योंकि अक्सर लोग भारत के बारे में यही कहते हैं कि यहाँ जो काम का प्रोसेस है वो काफी स्लो है, लेकिन स्पेस के इस क्षेत्र में लोगों ने भारत की काफी तारीफ करी है। दोस्तों 11 जून 2019 में जैसे ही नई गवर्नमेंट बनी, उसके बाद अंतरिक्ष में जो वार है यानी अंतरिक्ष में जो लड़ाई है उसकी स्थिति में सुरक्षा बलों की ताकत को बढ़ाने के लिए नई एजेंसी जैसे कि Defence Space Research Agency यानी DSRO कहा जाता है, उसको बनाने की मंजूरी दे दी। और इससे भारत का इरादा साफ हो चुका है कि आने वाले वक्त में भारत स्पेस से किसी भी खतरे से निपटने के लिए तैयार और मुस्तैद रहेगा। दोस्तों आपको ये बात भी जाननी यहाँ पर बेहद जरूरी है कि अमेरिका पहले ही रूस और चीन से स्पेस में जंग की जो आशंका है उसको देखते हुए 2020 तक अपनी स्पेस फोर्स बनाने की दिशा में काफी आगे बढ़ चुका है। और साथ ही दोस्तों भारत ने भी स्पेस वॉर के लिए अपने आप को तैयार कर लिया है। दोस्तों अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि क्या भारत को स्पेस की तरफ से कोई खतरा है या फिर कोई ऐसी स्पेस जंग छिड़ने वाली है जिससे नुकसान हो सकता है, और अंतरिक्ष में अगर युद्ध की स्थिति पैदा हुई तो क्या हमारा देश इस मामले में चीन का मुकाबला करने की स्थिति में होगा? अब ये सवाल आपके मन में आ चुके हैं। दोस्तों आपको बता दें कि भारत की सुरक्षा पर कैबिनेट कमेटी ने DSRO को गठित करने की जो मंजूरी दी है उसका मेन मकसद है अंतरिक्ष में मुकाबले के लिए अपने आप को तैयार रखना और ऐसे हथियार और तकनीक को बनाना जो कि स्पेस वॉर में काम आ सके। दोस्तों आपको बता दें कि ये एजेंसी रक्षा आंतरिक अनुसंधान एजेंसी को शोध और अनुसंधान में सहयोग भी करेगी। साथ ही आपको बता दें कि DSC यानी कि Defence Space Agency में तीनों सेनाओं के सदस्य हैं जो कि अंतरिक्ष में किसी भी तरह की कोई लड़ाई होती है उसको लड़ने के लिए एक सहयोग के रूप में काम करेंगे। दोस्तों अब इन सब चीजों से यह साबित हो जाता है कि अंतरिक्ष से कोई खतरा वास्तव में पैदा हो सकता है। अगर तनातनी किसी भी स्थिति में दोनों देशों में जंग छिड़ने या फिर विश्व युद्ध जैसी कोई स्थिति आती है तो पारंपरिक तौर तरीके वाले युद्ध तो हो ही सकते हैं, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा खतरा होता है एटमी हथियारों का। जी हाँ, ऐसे में ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में जंग धरती पर नहीं बल्कि स्पेस से लड़ी जाएगी।
युद्ध यदि सीधे सीधे अंतरिक्ष में नहीं हुआ तो ऐसा भी हो सकता है कि धरती पर होने वाले युद्ध अंतरिक्ष के जरिए संचालित हों। अमेरिका की जो स्पेस फोर्स आजकल काफी चर्चाओं में बनी है, जैसे कि आप सबको मालूम है। आपको बता दें कि राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने स्पेस फोर्स में लोगों के चुनाव को लेकर आम लोगों से भी राय मांगी है। फिलहाल अभी अमेरिका की तरफ से इस मामले में कोई पहल नहीं हुई है। अमेरिका के अलावा 4 अन्य देशों के पास अंतरिक्ष फौज जैसे प्रबंध है। इन्हें मिलिट्री स्पेस कमांड कहा जाता है। ये देश हैं चीन यानी पीपल लिबरेशन आर्मी की स्ट्रेटेजिक सपोर्ट फोर्स, फ्रांस की फ्रेंच ज्वाइंट स्पेस कमांड, रूस की रशियन एरोस्पेस फोर्सेस और रशियन स्पेस फोर्सेस और इंग्लैंड की रॉयल एयरफोर्स और RAF air command. दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि स्पेस फोर्स के मामले में अमेरिका इस वक्त सबसे आगे चल रहा है और अमेरिका ने फिलहाल जो उनकी सेना की 5 शाखाएं हैं, जिसमें वायुसेना, थल सेना, कोस्ट गार्ड, मरीन कॉर्प्स और नौसेना है, और इन्हीं में से 2020 में एक स्पेस आर्मी बना ली जाएगी और ये अमेरिका की सेना की छठी शाखा होगी। स्पेस आर्मी को बनाने के बारे में दोस्तों ऐसा दावा भी किया जा रहा है कि रूस और चीन से पैदा हो रहे खतरे को देखते हुए अमेरिका ऐसा करने के लिए विवश हुआ है। यानी कि अमेरिका यहाँ पे इन दोनों देशों के स्पेस में जो ये गतिविधियां कर रहे हैं उससे अमेरिका को काफी टेंशन हुई है और अमेरिका को लगता है कि रूस और चीन जिस तरीके से स्पेस में बड़ी संख्या में सैटेलाइट्स को छोड़ रहे हैं, यानी कि उपग्रहों को छोड़ रहे हैं, इससे अंतरिक्ष में तैनात अमेरिका के संचार, नेविगेशन और खुफिया सूचना जुटा रहे अमेरिकी उपग्रहों को खतरा हो सकता है। चीन के बारे में यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि चीन ने भी अपने बेकार हो चुके अपने एक सैटेलाइट को मिसाइल दागकर अंतरिक्ष में खत्म कर दिया था। अब अमेरिका को ये लग रहा है कि किसी दिन अगर तनातनी बढ़ेगी तो चीन अमेरिका के उपग्रहों को कभी भी अंतरिक्ष में तबाह कर देगा। इससे अमेरिका का जो यातायात है, उसका जो नेविगेशन सिस्टम है, इसके अलावा जो उसका मिलिट्री संचालन है, वो सब एक मिनट के अंदर बंद हो जाएगा। इसीलिए अमेरिका अपने आप को अंतरिक्ष में होने वाली इस जंग के लिए तैयार कर रहा है। अब आपको ये बताना जरूरी है कि स्पेस आर्मी किस तरीके की हो सकती है। वैसे दोस्तों आपको बता दें कि स्पेस डिफेंस एजेंसी यानी कि स्पेस आर्मी कैसे काम कर सकती है, इसके बारे में वैसे तो कोई जानकारी हमारे पास उपलब्ध नहीं है, लेकिन अमेरिका ने इसके बारे में कई चीजें बताई हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात नहीं बताई है कि स्पेस आर्मी कैसे काम करेगी, पर अमेरिका ने स्पेस वार का जो मोटा मोटा एक आप समझ सकते हैं कि एक पॉइंट्स बना रखे हैं जिससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि इस तरीके से ये फोर्स बन सकती है। जैसे अमेरिका के अनुसार मुख्य रूप से वो 3 तरह की प्रणालियों पर काम करेगा। पहला तो ये, अगर दुश्मन देश अमेरिका पर आक्रमण करता है तो अंतरिक्ष में पृथ्वी की कक्षा में स्थित जो सैन्य उपग्रह है, जिसे वो कॉमन एरो व्हीकल कहते हैं, उससे 3000 नॉटिकल मील की गति से भारी तबाही मचाने वाला 1000 पाउंड के वजन वाला बम बिल्कुल सटीक निशाने पर दागा जा सकेगा।
इसी तरह से अंतरिक्ष में तैनात उपकरणों की सहायता से लेजर किरणों से भी हमला बोला जा सकता है। यही नहीं दोस्तों, आपको बता दें कि इसी तरीके की प्रणाली को evolutionary air and space global laser engagement यानी कि ईगल कहा जाता है। इससे हवा से हवा में, सतह से सतह पर या फिर अंतरिक्ष स्थित लेजर प्रक्षेपक सिस्टम से धरती पर संहारक यानी कि हानिकारक क्षमता वाली लेजर किरणें फेंकी जा सकती हैं, जिससे दुश्मन के ठिकाने पल भर में नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों अब आपको बताते हैं कि किस तरीके के हथियार जो हैं वो इस्तेमाल हो सकते हैं इस स्पेस वॉर में। दोस्तों अमेरिका ने अपने एक हथियार को रोड्स फ्रॉम गॉड जैसा नाम दिया है, यानी कि धातु से बनी अंतरिक्ष में पृथ्वी की कक्षा में 7200 मील प्रति घंटे की रफ्तार से चक्कर काटने वाली करीबन 100 किलोग्राम वजनी प्लेटफार्मों से पृथ्वी पर मौत की वर्षा की जा सकती है। इसके अलावा पार्टिकल बीम, जिन्हें कि अवशोषित और खतरनाक किरणें कहा जाता है, उनका भी इस्तेमाल हो सकता है। साथ ही काइनेटिक किल वेपन्स और मिसाइलों के अलावा अनेक हथियार हैं जो कि अंतरिक्ष से पृथ्वी और अंतरिक्ष में ही कहर बरपा सकते हैं। इसके अलावा space bugs, space hackers, e bomb, propulsion system, space fighter, alien technology और प्लाज्मा वेपन्स तक भी इसमें शामिल है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि स्पेस बग्स एक तरीके के कीटाणु होंगे जो अंतरिक्ष से धरती पर उतरकर कई खतरनाक बीमारियां पैदा कर सकते हैं और स्पेस हैकर्स के जरिए अंतरिक्ष में स्थित उपग्रहों से लेकर पृथ्वी पर स्थित जो संचार और विद्युत प्रणालियां उनको ठप किया जा सकता है। दोस्तों यहाँ पे जो विद्युत प्रणाली ठप करने को लेकर एक हाल ही में एक अपडेट पे आया है, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा कि रूस को अमेरिका की तरफ से एक धमकी भी मिली है। अमेरिका ने कहा है कि वो रूस की जो पावर ग्रिड है उसको एक मिनट के अंदर बंद कर सकता है, यानी कि इसको आप एक तरह से साइबर वॉर भी कह सकते हैं। तो इससे रूस भी काफी टेंशन में है, लेकिन रूस ने भी अपने आप को इस तरीके से तैयार कर लिया है कि वो अमेरिका के इस खतरे को आसानी से उससे निपट सकता है। दोस्तों यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त हथियारों की जो कि इस्तेमाल होने वाले हैं अंतरिक्ष में स्पेस वॉर के दौरान। दोस्तों अमेरिका की जो एयरफोर्स है वो स्टार वॉर की योजना पर भी काम कर रही है। स्टार वॉर नाम की योजना में एक ऐसी मिसाइल के बारे में बात कर चुके हैं जिसमें हमले की सूचना अगर मिलती है तो दुश्मन देश की तरफ अंतरिक्ष में तैनात मिसाइलें दागी जा सकती है। जैसे कि रूस ने अपने डेड हैंड को भी विकसित कर रखा है। रूस का जो डेड हैंड है वो भी इसी तरीके से काम करता है। दोस्तों डेड हैंड के बारे में मैंने एक वीडियो बना रखा है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर दूंगा। आप समझ सकते हैं कि रूस के डेड हैंड से कितना प्रभावित अमेरिका हुआ और ये कितना खतरनाक हो सकता है, ये आप इस वीडियो में पूरी जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों अब आपको इस बारे में ये भी जानना जरूरी है कि अंतरिक्ष के इस युद्ध को लेकर वर्ल्ड में क्या टेंशन हो रखी है। दरअसल दोस्तों अंतरिक्ष में जंग की योजनाओं को लेकर कई सवाल उठ रहे हैं। खासतौर पर उपग्रहों को अंतरिक्ष में नष्ट करने के लिए चीन, अमेरिका और भारत समेत कई देश सवालों के घेरे में आ चुके हैं। इस बारे में दुनिया के कई मुल्क ऐसे बात कर रहे हैं कि उपग्रह को अंतरिक्ष में नष्ट करना एक बहाना है।
रियलिटी यानी कि असल में तो इस तरीके से ये जो देश हैं ये स्पेस वार में अपनी परियोजनाओं के मकसद से अपने अंतरिक्ष हथियारों का परीक्षण कर रहे हैं और इस योजना का विरोध भी हो रहा है। इसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि अभी स्पेस डिब्रीज भी यानी कि अंतरिक्ष में कबाड़ भी बढ़ रहा है और ये भी एक टेंशन की बात है। हालांकि जो खगोलविद है यानी खगोल वैज्ञानिक है, उन्होंने कहा है कि स्पेस में सैटेलाइट्स को मार गिराने से अंतरिक्ष में कबाड़ बढ़ेगा, जो पहले से एक गंभीर समस्या बना हुआ है। जाहिर है ये दोनों ही महत्वपूर्ण मुद्दे हैं और जब सवाल देश की सुरक्षा का है और देश की सुरक्षा को चाक चौबंद बनाने का है तो इस तरीके के समझौते करना मजबूरी बन जाता है। तो दोस्तों ये है अंतरिक्ष से आने वाले खतरों से निपटने के लिए भारत की योजना, साथ ही विश्व में क्या कुछ चल रहा है इस बारे में, इस सब के बारे में ये पूरी की पूरी एक डिटेल है। तो दोस्तों आपका भारत की इस नई स्पेस एजेंसी के बारे में क्या मत है और क्या आप वाकई में भारत की इस कदम से संतुष्ट हैं? आप जरूर अपने कमेंट्स हमें कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएं। साथ ही दोस्तों इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Technical Astra को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और हमारे वीडियोस की लेटेस्ट जानकारी पाएं।